हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पीपल एंड their representatives. पिछली वीडियो में हमने क्या पढ़ा? पिछली वीडियो में हमने ये बताया था कि वाई शुड पीपल डिसाइड, कि लोग ही क्यों डिसाइड करेंगे कि पार्लियामेंट में कौन जाएगा। लोगों को डिसाइड करना चाहिए। अब जब लोगों ने डिसाइड करना चाहिए, इस चीज़ में एग्री हो गए थे, तो हम देखते हैं कि लोग कैसे डिसाइड करते हैं, या फिर कह लीजिए कि लोग किसे डिसाइड करते हैं। तो पीपल्स एंड their representatives, लोग और लोगों के द्वारा जो रिप्रेजेंटेटिव्स कौन होते हैं, उसको इस चीज़ में हम डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। People are supreme in democracy. लोग क्या हैं डेमोक्रेसी में? सुप्रीम है, सबसे ज़्यादा पावरफुल है। नो डाउट सबसे ज़्यादा ऊपर कौन होता है? सबसे ज़्यादा सुप्रीम कौन होता है? सबसे ज़्यादा पावर किसके पास होती है डेमोक्रेसी में? लोगों के पास होती है। People are supreme in democracy. अब जब लोग सुप्रीम होते हैं डेमोक्रेसी में तो क्या होता है? Therefore in a democracy the government as well as other public institution need to have the trust of the citizen. तो क्या होता है कि देखो, आप जब चुनाव आते हैं तो चुनाव के टाइम आपने सुना होगा, जो सारी चीज़ें सुनी होंगी कि जनता जवाब देगी, या फिर जनता जनता सब बता देगी, या जनता किसे चाहती है, जनता अपना किसे नेता बनाना चाहती है। तो ये एक समय ऐसा आता है कि सब सारी जो सारी चीज़ें हैं, जब सारी चीज़ें क्या बताने लगती हैं कि सबसे ज़्यादा पावरफुल कौन होता है, सबसे ज़्यादा पावरफुल जनता होती है। ठीक है, तो वही चीज़ जहाँ भी बताई गई है कि people are supreme in democracy. क्या है कि लोग क्या हैं, सबसे पावरफुल हैं डेमोक्रेसी में। इसका मतलब क्या है कि जितने भी लीडर्स हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जितने भी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं, वो तब तक ही पावर में रह पाएंगे जब तक उनका क्या होगा, जब तक उनके पास ट्रस्ट होगा, लोगों का, लोगों का विश्वास होगा। अगर लोगों का ट्रस्ट होगा तभी गवर्नमेंट चल पाएगी, पब्लिक इंस्टीट्यूशंस चल पाएंगे। अब खुद सोच लो, अगर पब्लिक का ट्रस्ट नहीं होगा गवर्नमेंट पर तो अगली बार चुनाव में सिटीजन्स वोट नहीं देंगे, क्या वो पॉलिटिकल पार्टी जीत पाएगी? नहीं जीत पाएगी। जैसे एग्जांपल, आज की जो हमारी प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो कौन सी गवर्नमेंट है? हमारी बीजेपी की गवर्नमेंट है। तो जब कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, जब कांग्रेस ने लोगों का विश्वास तोड़ा, जब लोगों को विश्वास नहीं हुआ उस कांग्रेस पार्टी में कि वो काम नहीं कर पा रही है, जो हमें नीड चाहिए, जो हमारा डेवलपमेंट नहीं कर पा रही है, तो लोगों ने क्या किया, दूसरी पार्टी को वोट देकर उस पार्टी को विजेता बनाया। जो कौन सी पार्टी? BJP party. तो बीजेपी जो पार्टी है, जो बीजेपी की जो गवर्नमेंट आई, उन्होंने क्या किया, लोगों का विश्वास जीता। लोगों का विश्वास कैसे जीता? उन्होंने देश की डेवलपमेंट करवाई, देश के लिए ऐसे ऐसे कानून बनाए जिससे जो है देश का बेनिफिट देश का भला हुआ। तो लोगों को विश्वास हुआ गवर्नमेंट के ऊपर, नहीं ये गवर्नमेंट जो है ये अच्छा काम कर रही है और ये हमारी जो चीज़ें हैं, डिसीजन है, जो भी डेवलपमेंट है वो अच्छे से कर रही है। तो नेक्स्ट टाइम भी क्या किया उन्होंने कि बीजेपी गवर्नमेंट को ही वोट देकर उनको विजेता बनाया। तो इस सेंस में क्या पता पता चलता है आपको कि लोग क्या हैं, सबसे ज़्यादा पावरफुल है डेमोक्रेसी में। लोग जिसे चाहें उसे राजा बना सकती हैं, उसकी गवर्नमेंट बना सकती है। ठीक है, जैसे एग्जांपल क्या है कि सपोज दो पार्टीज़ हैं, ठीक है, इंडिया में क्या है, दो पार्टीज़ हैं, एक बीजेपी पार्टी है, एक कांग्रेस पार्टी है। कांग्रेस पार्टी क्या करती है, कांग्रेस पार्टी के सपोज उनके दस एमएलए हैं और जो बीजेपी पार्टी है उनके बारह एम एल ए हैं, ठीक है, जो ट्वेल्व रिप्रेजेंटेटिव्स चुने गए हैं और उनके ten. But how does the individual citizens give approval to the government? क्या हुआ, अब जो इंडिविजुअल हैं, जो सिटीजन्स हैं, वो गवर्नमेंट को अप्रूवल कैसे करते हैं? कैसे करते हैं कि जो जनता है वो गवर्नमेंट को अप्रूवल कैसे देती है, वो गवर्नमेंट चलाती कैसे है? ठीक है, तो कैसे चलाती है वो, हम हम तो जाते नहीं कभी डिसीज़न लेने, फिर बोलते हैं हमारे बिहाफ पे डिसीज़न लेंगे, डिसीज़न पीपल के द्वारा लिए जा रहे हैं, जो भी कर रही है जनता कर रही है, तो ऐसा कैसे हो जाता है? तो उसके पीछे कारण समझो, लोग डायरेक्टली नहीं जा सकते, ये प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि इतनी सारी जनता है हमारे देश में, 125 करोड़ जनता है, 125 करोड़ लोग अगर पार्लियामेंट में जाएंगे तो दिल्ली पूरा जो है वो क्या हो जाएगा, जाम हो जाएगा, एक साथ सारे लोग चले गए तो। तो इस सेंस में आपने याद रखना है कि लोग अप्रूवल देते हैं, डायरेक्टली नहीं, इनडायरेक्टली देते हैं। कैसे? थ्रू इलेक्शंस के थ्रू। ठीक है, इलेक्शंस करवाई जाती हैं। ठीक है, जब गवर्नमेंट चुननी हो, जब पार्टी सिलेक्शन करनी हो, एम एल एस वगैरह जो भी होते हैं, तो इलेक्शंस करवाई जाती हैं। हम क्या करते हैं, इलेक्शंस में अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं, पीपल्स एंड their representatives. आया समझ में? जैसे कि जहाँ हमारे डिस्ट्रिक्ट उधमपुर में एम एल ए की इलेक्शंस होती हैं, तो आप अपने क्या करते हो, जो आपका फेवरेट एम एल ए है, जो आपके फेवरेट जो लीडर हैं, उसको क्या करते हो आप, वोट देकर उसको चुनते हो और उसको आगे पार्लियामेंट में भेजते हो, चुनकर उसको पार्लियामेंट में भेजते हो। हम क्या करते हैं, इलेक्शंस के थ्रू हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज़ करते हैं। कैसे? वोट देकर चूज़ करते हैं। वोट देने के बाद हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स जो होते हैं, तो on our behalf approval to the government, हमारे बिहाफ पर वो अप्रूवल देते हैं गवर्नमेंट को। तो इस सेंस में हम क्या कहते हैं, तो इस सेंस में हम कहते हैं ट्रस्ट ऑफ द सिटीजन्स, यानी कि पीपल is required, कि लोगों का विश्वास होना ज़रूरी है। अगर लोगों का विश्वास है कि गवर्नमेंट काम अच्छे कर रही है, लोगों का विश्वास होगा तभी गवर्नमेंट क्या करेगी, टिक पाएगी, गवर्नमेंट जो है चल पाएगी।
Peoples elect representatives in the parliament. One group out of the representatives forms the government majority party. और क्या हुआ, जो है लोग जो हैं people elect their representatives in the parliament, लोग जो हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं, उनको पार्लियामेंट में भेजते हैं। One group out of the representatives form the government majority party. और जो ग्रुप ऑफ पीपल्स हैं, जैसे एग्जांपल बता रहा था मैं कि दो पार्टीज़ हैं, एक बीजेपी पार्टी है, एक कांग्रेस पार्टी है। और जो बीजेपी की पार्टी के जो एम एल एस हैं वो बारह जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं और कांग्रेस के दस रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। अब इन दो ग्रुप में से अब जिसके पास ज़्यादा मेजॉरिटी होगी एम एल एस की, वो क्या करेगी, गवर्नमेंट बनाएगी। अब ज़्यादा जो है एम एल एस किसके पास है, बीजेपी के पास। तो गवर्नमेंट कौन बनाएगा, बीजेपी की गवर्नमेंट बनाएगी, बीजेपी पार्टी जो है गवर्नमेंट बनाएगी। जो रिप्रेजेंटेटिव्स आते हैं वो क्या करते हैं, हमारे यहाँ पर गवर्नमेंट बनाते हैं। गवर्नमेंट कैसे बनाएंगे, तो हमने सारे रिप्रेजेंटेटिव्स को चूज़ कर लिया। जैसे कंट्री में इलेक्शंस होती हैं तो एक पार्टी रेड वाली है और एक पार्टी ब्लू, और रेड पार्टी के पास जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो टेन हैं और ब्लू पार्टी के पास एट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। तो one group out of the representatives form of the government. तो इसमें से क्या करेगा, जो एक ग्रुप होगा वो गवर्नमेंट को बनाएगा, गवर्नमेंट बनेगी उसकी। तो डेमोक्रेसी में सुप्रीम कौन होता है, पीपल। और पीपल सुप्रीम होने के साथ साथ में सवाल ये आता है कि सारे लोग अपने अप्रूवल दे नहीं पाते, तो वो अपना अप्रूवल कैसे देते हैं, कैसे देते हैं, इलेक्शंस के थ्रू। इलेक्शंस के थ्रू हम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं और उन रिप्रेजेंटेटिव्स ग्रुप में एक ग्रुप को, एक ग्रुप जो है वो गवर्नमेंट बनाता है। वो एक ग्रुप कौन सा रहेगा, जिसके पास मेजॉरिटी होगी। ठीक है, जैसे बीजेपी की जो इलेक्शंस हुई थी, जो गवर्नमेंट की इलेक्शंस हुई थी, तो क्या हुआ था, जब बीजेपी की जो एम एल एस थे उनके पास कितने थे टोटल, कितनी सीट मिलती उनको टोटल 282 सीट मिलती। मीन्स सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी में जो एम एल एस थे वो किसके थे, बीजेपी के थे। तो सरकार किसकी बनी इस साल, इस बार बीजेपी की। ठीक है, तो सरकार किसकी बनती है, जिसके पास मेजॉरिटी ज़्यादा होगी वो अपनी सरकार बनाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे रोल ऑफ द पार्लियामेंट. अब जो हमारी पार्लियामेंट है, जो सांसद है, जो हमारे सांसद है, उसका रोल क्या है। ठीक है, ओके स्टूडेंट, thank you.